हेलो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। भगवान की कृपा से आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और ये है मॉर्निंग का टाइम, तो सभी को मेरी तरफ से प्यार भरी गुड मॉर्निंग। और मैंने अपने लिए कर लिया है एक गिलास पानी गर्म, तो मैं बस यहाँ अपना पानी ही पी रही हूँ और उसको एंजॉय कर रही हूँ, सिप सिप करके ही पी रही हूँ। और मैं अब इसी तरीके से पीती हूँ, उकड़ू टाइप, मतलब पैरों के बल बैठ कर ही पीती हूँ, क्योंकि इस तरीके से पानी पीना काफ़ी हमारी बॉडी को काफ़ी फ़ायदा होता है इससे। और फिर बस मैं यहाँ पानी पी के फ्री हुई। फिर मुझे डालना था इसमें आटे के बर्तन में आटा, तो बस मैं वही आटा भी इसमें डाल देती हूँ फटाफट से, क्योंकि झाड़ू लगाऊंगी ना तो उसके पहले मैं ये सारे इतने काम कर लूँगी, जिससे कि जो भी कचरा वगैरह फैलेगा तो वो झाड़ू में निकल जाएगा। तो यहाँ बस मैं आटा को इसमें करके रख दूँगी। और फ्रेंड्स है ना, मैं हमेशा आटा है ना आटे के बर्तन को धोकर ही बर्तन में डालती हूँ, क्योंकि जिससे कि इसमें कीड़े ना पड़ें। और अच्छे से धूप खिलाकर ही मैं आटा हमेशा आटे के बर्तन में डालती हूँ। फिर मैं लगा रही हूँ इधर झाड़ू, और मैं अंदर से झाड़ू लगा कर आ गई हूँ, क्योंकि अभी सभी लोग सो रहे हैं और मेरा काम तो स्टार्ट है ही। तो बस क्या है ना, बच्चों के एग्ज़ाम चल रहे हैं तो वो नाइट में देर तक पढ़ते हैं, तो फिर मैं सुबह उन्हें जल्दी खड़ा नहीं करती हूँ, क्योंकि वो पूरी नाइट ही पढ़ते हैं, यानी कि मॉर्निंग के चार साढ़े चार बजे तक पढ़ते हैं। तो फिर मैं उनको जगाना सही नहीं समझती हूँ, क्योंकि उनकी नींद भी पूरी होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बच्चों की तबीयत वगैरह पर असर पड़ जाता है। अंदर की झाड़ू लगाने के बाद मैं आ गई इधर हॉल में, तो मैं इधर कारपेट को खिसका दूंगी, क्योंकि टेबल भारी पड़ जाती है तो अकेले तो उठती नहीं है, तो ऐसे ही उठाकर फिर मैं पैर से इसको खिसका कर इसको मैं झाड़ दूंगी। तो कारपेट वगैरह मैं अच्छे से इसको मतलब फटकारूंगी, कारपेट फटकारनी है, टेबल का कवर है, क्योंकि टेबल का कवर भी गंदा हो जाता है अगर हम उस पर बैठे, अगर कोई हमारे गेस्ट भी आ गया या हम ही लोग हैं, कोई भी हो, कुछ भी खाते पीते तो उस पर गिर ही जाता है। तो बस यहाँ ये सब उठाने के बाद मैं इस कवर को अच्छे से झाड़ दूंगी और थोड़ा है ना सोफ़ा वगैरह भी मैं उसके बाद सेट करूंगी, क्योंकि कुशन वगैरह है ना सुबह में अगर हम ये काम कर देते, वैसे मैं नाइट में भी करके छोड़ देती हूँ। जैसे अगर मुझे नाइट में टाइम होता है ना फ्रेंड्स, तो मैं नाइट में सोफ़ा वगैरह अपना सारा क्लीन करके छोड़ देती हूँ, क्योंकि फिर नाइट में किसी को सोफ़े पे बैठना नहीं होता है, तो सुबह हमारा सोफ़ा एक सा हमें मिलता है। लेकिन अभी नहीं हो पा रहा है तो मैंने नहीं किया है।
और फ्रेंड्स पता है ना, इतना अच्छा मौसम चल रहा था और पता नहीं बारिश कहाँ से होने लगी है। दो दिन से यहाँ बारिश हो रही है और मौसम में काफ़ी अंतर पड़ गया है और बाद में सर्दी भी बहुत ज़्यादा हो रही है। और मतलब अंदर तो नहीं लगती इतनी, लेकिन अगर बाहर निकलो ना तो बहुत ही ज़्यादा सर्दी लगने लगी है। और पता है ना, मैंने तो वूलन के कुछ कपड़े भी रख दिए थे, पर अब वो मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे वूलन के कपड़े निकालने ही पड़ेंगे। तो इधर मैंने सोफे को अच्छे से झाड़ दिया है और यहाँ इनके कुशन वगैरह को मैं अच्छे से कर दूंगी बिल्कुल सेट। और पता है ना, जब हमारा सारा सामान सेट हो जाता तो एक मन को अंदर से अच्छा फील होता है, मतलब एक सुकून मिलता है कि हाँ हमारे घर की cleaning हो गई है। और ये कुछ ऐसी cleaning होती है, ये डस्टिंग वगैरह जो हम करते हैं, ये हमारा डेली का ही रूटीन होता है हम महिलाओं का, क्योंकि ये तो हमारा रेगुलर का ही काम है, मतलब रोज़ के नियम में ये इतना काम आता ही है। जैसे कि सोफे का पोंछना और सोफे को झाड़ना और जो भी अपने डेकोरेट आइटम है उन पे हल्का हाथ एक बार मार देना। बस यहाँ मैं कारपेट को भी फटकार कर साइड में रख दूंगी। फिर उसके बाद मैं यहाँ भी झाड़ू लगा दूंगी और मुझे करना है एकदम से कोना कोना साफ। तो बस मैंने उठा ली फिर झाड़ू और इधर मैं लगा दूंगी, मतलब इधर टेबल के नीचे से, कंप्यूटर टेबल के नीचे से, सोफे के नीचे से, सारे सबके नीचे से मुझे कचरा निकालना है। और पता है ना, अगर हम इनके नीचे से झाड़ू वगैरह अच्छे से लगाते तो हमारे घर में फिर मच्छर भी नहीं होते हैं। इसलिए हमें जो भी झाड़ू लगाते हैं तो हमें इस बात का हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए कि हमें हर कोने में झाड़ू लगानी चाहिए, जिससे कि हमारे घर में गंदगी ना हो और कोई भी मतलब बीमारी पैदा ना हो। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने झाड़ू लगा ली है, मतलब पूरी लग गई, थोड़ी सी रह गई थी। तो बस मैं इसको झाड़ू को निकालते हुए मैं निकल जाऊंगी या बाहर पोर्च में, वहाँ पर भी मैं झाड़ू फटाफट से लगा दूंगी। फिर उसके बाद मैं लगाऊंगी पोछा, क्योंकि मुझे पोछा भी लगाना है। और बस फिर झाड़ू पोछा हो जाने के बाद बच्चों ने कहा, बच्चों का मन था कि माँ थोड़े से पापड़ सेक दो। और मैं मेले गई थी, मेले का मैंने सूट नहीं कर पाया था, तो मैं वहाँ से ये पापड़ लेके आई थी। तो फ्रेंड्स ये पापड़ सेकने के बाद काफ़ी बड़े हो जाते हैं, इतना बड़ा बर्तन भी नहीं है कि हम मतलब पूरा एक पापड़ सेकूं। अगर मैं पूरा एक पापड़ सेकूंगी तो इस कढ़ाई में बनेगा भी नहीं। तो मैंने पापड़ के चार पांच पीस कर लिए, फिर इसको आराम से मैंने सेका। और नाश्ते में मैंने थोड़ा सा बना लिया है पास्ता सबके लिए, तो कुछ पापड़ हो जाएंगे चाय के साथ में, और जिसको पापड़ खाने चाय से वो खा लेगा। और ये नाश्ते में आज हमने बनाया है पास्ता को। और पापड़ तो एक ऐसी चीज़ है, मैं सेक के रख देती हूँ, डब्बे में भर देती हूँ, अगर किसी का मन करता है तो वो बाद में खा लेते वो लोग।
और ये मेरी है ना शाम की क्लिप है, एक दिन पहले की। तो मुझे डालना था मिर्ची का अचार, तो मैंने कहा ये क्लिप एक पड़ी है, तो मैंने कहा चलो इसको भी इसी में हम ऐड कर देते हैं। तो मैं यहाँ भर रही हूँ मिर्ची में मसाला। और बारिश ने मतलब सर्दी बहुत ज़्यादा कर दी थी, आज थोड़ा मौसम खुला रहा था और कल तो बहुत तेज़ बारिश हुई थी। तो मिर्ची खैर मेरी सूख गई थी धूप में, उसके बाद ही हुई। और मसाला मैंने उसी दिन बना लिया था पूरा जिस दिन मैंने मिक्स अचार डाला था। तो बस यहाँ मैं मिर्चियों को फटाफट से भर के रख दूँगी और फिर है ना इसको डब्बे में भर दूँगी। और फिर मैं अपना ये मुन्ने जो मलाई जमाई थी ना, तो वो मुझे मक्खन भी निकालना था। तो क्या है ना, अगर हम मिक्सर में निकालते हैं ना फ्रेंड्स, तो हमारा जो मिक्सर जार है ना, जो जूसर है, वो थोड़ा छोटा है, मतलब चौड़ा है, लंबाई कम है, तो उसमें निकालने में फिर बहुत ज़्यादा झंझट हो जाता है। फिर मैं इसे हाथ से जो रई है ना, इसको मथनी बोलते हैं, इसी से मैं निकालती हूँ। दस मिनट के अंदर निकल आता है और आसानी से निकल भी आया था।
अब जे आवाज निकल रहा।
तो बस मैंने पहले उसको गोल गोल घुमाया, फिर हाथ से थोड़ी ताकत से इसको अच्छे से घुमाया है, क्योंकि जिससे कि ये जल्दी निकल आए।
दादा खाने हुए नहीं है।
और फ्रेंड्स आज मैंने काफ़ी समय बाद है ना सीधी मांग निकाली है, तो बताना कैसी लग रही है। और मैं बहुत कम मांग सीधी निकालती हूँ, मुझे ऐसा लगता है शायद ये मेरे फेस पर अच्छी नहीं लगती है। तो इधर मैंने मक्खन निकाल लिया है पूरा, और इसको मुझे फिर गरम भी करना है, लेकिन गरम तो मैं अब अगले दिन करूँगी इसको, क्योंकि अभी बहुत सारे काम बकाया हैं तो उनको भी कर लेती हूँ। और फटाफट से इसको इसमें निकाल कर और मैं रख दूँगी फ्रिज में। फिर हमारे यहाँ होना था गैस का काम, तो ये गैस वाले भैया आए हैं, तो बस वही गैस का काम चल रहा है। और अभी फ्रेंड्स इतना मौसम खुला था और अच्छी खासी धूप दिख रही है, और फिर है ना इसके आधे घंटे बाद बाप रे बाप इतनी तेज़ बारिश आई, बहुत ज़्यादा, तो फिर काम रुक गया था। अब अगले दिन ही गैस का काम होगा। और फ्रेंड्स आप लोगों को हमारी वीडियो कैसी लगी है, वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। और है ना जो भी चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और फ्रेंड्स मुझे आप लोगों से बहुत ढेर सारी बातें भी करनी है, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना कि मैं आपके साथ में अपनी कुछ बातें शेयर करूं या ना करूं। और इसी के साथ होता है वीडियो का एंड। कल फिर मिलते।